fusion reaction. देखिए fusion रिएक्शन में प्रॉब्लम ये है कि अभी तक हम फिजन तो अचीव कर पाए हैं, फिजन की वजह से हम इलेक्ट्रिसिटी बना पाए हैं, लेकिन fusion अभी भी कहीं ना कहीं कॉन्सेप्ट्स में ही अटका हुआ है, प्रैक्टिकली हम उसको एप्लीकेबल नहीं बना पाए हैं fusion को। और उसकी वजह बहुत सारी है कि हीट बहुत सारी हमें मिलती है, मतलब जितनी फिजन में हीट मिलती है उससे कहीं ज़्यादा हमें फीट, हीट fusion में मिलती है। लेकिन सवाल ये है, उससे पहले मैंने ये तो बताया ही नहीं कि फ्यूज, fusion होता क्या है। fusion का मतलब है मिलना। जैसे हम कहते हैं ना बिंगो टेढ़े मेढ़े, इसमें है मिर्च और धनिया का तड़का, मिर्च और धनिया का fusion हम बोलते हैं ना। तो fusion का मतलब ये होता है कि दो चीज़ों का मिलना। फिजन का मतलब ये था कि आपने एक न्यूक्लियस को ब्रेक डाउन कर दिया दो डॉटर न्यूक्लियाई में, लेकिन fusion उससे उल्टा है। उसमें जब हम दो डॉटर न्यूक्लियाई को मिला देते हैं, मिला के जब हमें एक बड़ा न्यूक्लियस मिलता है, आप जब मिला देंगे तो वो जो मास है वो मास अगेन एनर्जी में कन्वर्ट होगा, तो उसकी वजह से जो हमें एनर्जी मिलती है वो भी बहुत ज़्यादा होती है, बहुत ज़्यादा एनर्जी होती है। तो fusion क्या है, fusion की डेफिनेशन लिख लेते हैं। When, when two daughter nuclei forms a bigger nucleus, nucleus then huge energy will release. बहुत सारी एनर्जी रिलीज होती है। और जैसे मैंने कहा कि इस एनर्जी को अभी हम कंट्रोल करने की स्थिति में नहीं है, अभी तक हम ऐसे प्रैक्टिकल मेथड्स नहीं बना पाए हैं, प्रैक्टिकल चीज़ें नहीं बना पाए हैं जिससे हम इस एनर्जी को कंट्रोल कर पाएँ, तो अभी ये कॉन्सेप्ट्स में ही अटका हुआ है। तो fusion की स्टडी बेस्ट होती है कहाँ पे, सन पे। सन की हेल्प से अगर हम स्टडी करें, सन में क्या हो रहा है, दो हाइड्रोजन हाइड्रोजन फ्यूज होते हैं और एक हीलियम बना देते हैं। हाइड्रोजन हाइड्रोजन दोनों छोटे न्यूक्लियाई हैं, ये मिलके एक बड़ा nucleus that is helium form करते हैं। तो उसमें fusion रिएक्शन कैसे होता है वो पहले रिएक्शन हम लिखते हैं, देखिए कैसे होगा। देखिए That is fusion reaction in sun. Sun में क्या हुआ कि दो हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन और एक हाइड्रोजन दोनों मिले और दो हाइड्रोजन ने मिलके बना दिया क्या, एक ड्यूट्रॉन। देखिए वहाँ तो ढेर पड़ा हुआ है हाइड्रोजन्स का, वो मिलके कुछ भी फॉर्म कर सकते हैं, तो ड्यूट्रॉन फॉर्म कर दिया। और ड्यूट्रॉन फॉर्म करने के बाद देखिए एटॉमिक नंबर दो हो जाना चाहिए था और मास नंबर भी टू, तो मास नंबर तो टू हो गया, लेकिन एटॉमिक मतलब प्रोटॉन्स एक ही बना, ड्यूट्रॉन बन गया, तो एक पॉजिटिव चार्ज बाहर निकला, that is E plus, this is positron, और कुछ ये anti neutrino plus 0.24 million electron volt energy निकली। ठीक है, अब ये जो पॉजिट्रॉन है, इस पॉजिट्रॉन ने, ये पॉजिट्रॉन कंबाइन हो गया किसी इलेक्ट्रॉन के साथ, इलेक्ट्रॉन्स के साथ कंबाइन हो गया, तो अगेन हमें एनर्जी मिली गामा की रेज की फॉर्म में, और हमें जो energy milli that is zero point, one point two zero two million electron volt, इतनी एनर्जी मिल गई। ठीक है, अब ये जो ड्यूट्रॉन था, ये ड्यूट्रॉन अगेन कंबाइन हुआ किसी हाइड्रोजन के साथ, ये हाइड्रोजन के साथ कंबाइन हुआ, तो हाइड्रोजन के साथ कंबाइन होके इसने एक, एक अनस्टेबल हीलियम बना दिया। ठीक है, अनस्टेबल हीलियम प्लस यहाँ जो हमें मिला that is gamma rays plus energy 5.49 mega या मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक है, चलिए अब क्या हुआ, अब देखिए ये जो, आ, हीलियम है, ये हीलियम अगेन दो हीलियम मिले, मतलब पूरा ढेर पड़ा हुआ है वहाँ, कोई भी किसी के साथ भी मिलके रिएक्शन बना सकता है। अब इस हीलियम ने, जब ये दोनों हीलियम मिले तो हमें फाइनली मिल गया क्या, एक स्ट्रॉन्ग या एक स्टेबल हीलियम। ये लाइट हीलियम्स हैं, स्टेबल हीलियम, और हमें क्या मिल गए, हमें मिल गए दो हाइड्रोजन्स, दो हाइड्रोजन्स मिले, और जो एनर्जी हमें मिल गई that is 12.86 million electron volt, इतनी एनर्जी मिल गई। लेकिन इसके बाद भी ये रिएक्शन रुका थोड़े ना, उसके बाद भी ये रिएक्शन नहीं रुका, और इसके बाद ये रिएक्शन जब कंटिन्यू हुआ आगे, तो किस तरह से हमें, अ, आगे रिएक्शन मिला, उसका प्रोसेस क्या था वो समझते हैं। देखिए हमें जो आगे वैल्यूज मिली वो वैल्यूज मैं अभी यहाँ लिख दूँगा, कैसे आई वो वैल्यूज वो देखिए कि इसको हमने 2 से मल्टीप्लाई किया, इसको 2 से मल्टीप्लाई किया, इसको 2 से मल्टीप्लाई किया और ऐड कर दिया, और इसको तो एज it is रहने दिया। तो ऐड 1 2 थ्री एंड फोर, ये वन हो गए, ये टू, ये थ्री और ये फोर, सबको ऐड कर दिया, लेकिन वन टू थ्री को टू से मल्टीप्लाई कर दिया। अब देखिए टू से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे चार हाइड्रोजन हो गए, तो हाइड्रोजन आ गए आपके पास क्या, चार यहाँ पे हाइड्रोजन आ गए, फोर हाइड्रोजन आ गए, ठीक है। अब देखिए और क्या चीज है, चार हाइड्रोजन यहाँ आ गए। अब नेक्स्ट इक्वेशन में बात करते हैं, ये दो पॉजिट्रॉन और दो इलेक्ट्रॉन, तो पॉजिट्रॉन दो यहाँ पे हैं और दो यहाँ पे हो गए, तो ये तो कैंसिल हो गए, लेकिन दो इलेक्ट्रॉन मिल गए, तो टू इलेक्ट्रॉन्स। चलिए अब आगे बात करते हैं इसके, यहाँ पे दो ड्यूट्रॉन हो गए, यहाँ पे भी दो ड्यूट्रॉन हो गए, ये इसके साथ कैंसिल हो गया। दो हीलियम यहाँ पे हैं और दो हीलियम यहाँ हो गए, ये कैंसिल हो गया, मतलब एल एच एस में कुछ भी नहीं आया, सिर्फ यही यही आया। चलिए अब आर एच एस में आपके पास क्या आया, इस साइड मैं आर एच एस बोल रहा हूँ, आर एच एस नहीं होता बल्कि ये इस साइड बैलेंसिंग साइड में क्या आया आपके पास, तो देखिए यहाँ पे आपके पास ये पॉजिट्रॉन इससे हट गया था, ये ड्यूट्रॉन यहाँ से हट गया था, ये आपको मिला एंटी न्यूट्रॉनो। तो कितने मिले यहाँ पे देखिए, आ, उससे पहले हम देख लेते हैं हमें एक्चुअली क्या मिला। ये हट गया यहाँ पे, हमारे पास यहाँ पे मिला एक strong helium, strong helium two H four plus, और क्या मिल गया हमें, और हमें मिला गामा रेस, ये फोर टाइम्स ये टू, तो six gamma plus two anti neutrino plus जो हमें energy milli, that energy will be 26.7 mega electron या मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इतनी एनर्जी मिली, ठीक है। तो इतनी एनर्जी हमें <coughs> मिल जाएगी fusion से। अभी हम सोच रहे हैं कि मिलनी चाहिए इतनी एनर्जी, अगर fusion हम सच में अचीव कर पाए तो इतनी एनर्जी हमें मिल जाएगी। लेकिन एक चीज अगर मैं कंपेयर करूँ फिजन और fusion को, तो फिजन की वजह से हमें जो एनर्जी मिली थी that was 216 mega electron volt, और fusion की वजह से हमें जो एनर्जी मिली है वो इतनी मिली है। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि आपको फिजन में ज़्यादा एनर्जी मिली है, लेकिन एक चीज़ देखिए, फिजन में ज़्यादा एनर्जी मिली है, लेकिन फिजन की ज़्यादा एनर्जी के लिए आपने एक यूरेनियम खर्च किया, ठीक है, और यूरेनियम में कितने न्यूक्लियंस थे, आ, उसका जो मास नंबर है, मतलब प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, वो 235 है। मतलब कि 235 की वजह से आपको जो इलेक्ट्रो, जो एनर्जी मिलती है 235 न्यूक्लियंस की वजह से आपको एनर्जी मिलती है 216 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट या मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो आपको एक न्यूक्लियॉन की वजह से एनर्जी कितनी मिलेगी, that will be 216 divided by 235, that will be equal to 0.9 million electron volt. क्या समझ में आ गई बात? तो ये वैल्यू आपको मिल जाएगी। अब मतलब एक न्यूक्लियॉन से ये एनर्जी मिली, लेकिन जरा ऊपर देखिए, आपको इतनी एनर्जी मिली है किसकी वजह से? सिर्फ चार हाइड्रोजन की वजह से। तो एक हाइड्रोजन की वजह से एनर्जी कितने मिलेगी? लगभग लगभग 6.5 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो fusion में जो एनर्जी मिलती है वो बहुत बहुत ज्यादा मिलती है एज कंपेयर टू फिजन। और इसकी एनर्जी इतनी ज्यादा होने की ही वजह यह है कि अभी तक हम इसको कंट्रोल करने का कोई तरीका नहीं ढूंढ पाए। अगर हम कोई तरीका ढूंढ लेंगे तो डेफिनेटली हम fusion पे ही स्विच करेंगे, फिजन नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि कोई रेडिएशन नहीं होता fusion में। दूसरी बात, fusion में आपको जो सोर्स चाहिए वो क्या है? हाइड्रोजन। हाइड्रोजन की कमी थोड़े ना है अर्थ पे, हाइड्रोजन ही हाइड्रोजन है, ठीक है। पानी से हम हाइड्रोजन को अलग कर सकते हैं, तो हाइड्रोजन बहुत सारा है इस अर्थ पे, लेकिन यूरेनियम उस क्वांटिटी में नहीं है। एक दिन वो खर्च हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। जिस तरह की पॉपुलेशन है, जिस तरह की डिमांड है, ये जो यूरेनियम है वो खत्म हो जाएगा। लेकिन वाटर बहुत ज़्यादा है, उससे हम हाइड्रोजन बना सकते हैं और हाइड्रोजन से हम फिजन अचीव कर सकते हैं। तो again fission is much better than fusion, लेकिन एनर्जी बहुत ज़्यादा रिलीज हो सकती है, होती है, इसलिए हम इसको अभी तक कंट्रोल करने के कोई तरीके नहीं ढूंढ पाए हैं। लेकिन बहुत सारी कंट्रीज काम कर रही हैं। कुछ दिन पहले भी मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था और आर्टिकल में यहाँ की जो कंपनी है इंडिया की, that is Larsen and Toubro, उसने भी कुछ ला, लार्सन ने भी कुछ कोई एलिमेंट fusion रिएक्टर के लिए बना के भेजा है। शायद ये पेरिस भेजा गया है। वहाँ पे बहुत सारी कंट्रीज मिलके एक जॉइंट प्रोग्राम बना रही हैं fusion रिएक्शन के लिए। तो वो कैसे अचीव होगा वो तो देखने वाली बात है, बाद में देखेंगे उसको, लेकिन फिलहाल उस पर काम चल रहा है, ये बात ज़रूरी है, ठीक है। इसके अलावा एक और चीज़ कि fusion रिएक्शन को अभी तक हमने कंस्ट्रक्टिव यूज उसका नहीं देखा, लेकिन हम उसका डिस्ट्रक्टिव यूज देख चुके हैं। वो डिस्ट्रक्टिव यूज कैसे कि fusion का हम कैसे यूज करते हैं। अब वो कैसे यूज करते हैं वो देखिए। हम क्या करते हैं यहाँ पे कि एक मेथड है, that method is known as, मैं इसको मिटा देता हूं, that method is known as magnetic बॉटलिंग। अब ये मैग्नेटिक बॉटलिंग क्या होता है कि यहाँ पे हम एक स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव और यहाँ पे स्ट्रॉन्ग नेगेटिव इलेक्ट्रिक फील्ड लगा देते हैं, तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन हो गया। अब क्या करते हैं हम, और बहुत स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड है ये। अब क्या करते हैं, यहाँ पे हम लाके एक हाइड्रोजन को बहुत ज़्यादा गर्म करते हैं, बहुत ज़्यादा हीटअप करते हैं, जिस हीटअप करने की वजह से वो अपना इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है। जब हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन लूज करता है तो वो प्लाज्मा बन जाता है, ठीक है। उस प्लाज्मा को लाकर डाल देता है, मतलब सिर्फ प्रोटॉन है इसमें। अब प्रोटॉन को लाके हम डाल देते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब प्रोटॉन को लाके जब हम यहाँ डाल देते हैं तो क्या होता है कि प्रोटॉन हमने यहाँ पे आ, दो डाल दिए, दो प्रोटॉन्स को, मतलब दो हाइड्रोजन्स को हम फ्यूज करवाना चाह रहे हैं। तो फ्यूज करने की वजह से ये दोनों हाइड्रोजन्स यहाँ जाने की कोशिश करते हैं नेगेटिव साइड में, लेकिन अभी भी ये फ्यूज हो नहीं सकते क्योंकि प्रोटॉन प्रोटॉन को रिपेल करता है, और उसके लिए उसका रिपल्शन खत्म हो जाए इसके लिए यहाँ पे एनर्जी प्रोड्यूस करनी पड़ेगी। वो एनर्जी किस फॉर्म में प्रोड्यूस की जाती है, हम यहाँ पे लाके एक न्यूक्लियर फिजन करवा देते हैं। फिजन की वजह से यहाँ पे इतनी हीट रिलीज होती है कि वो जो प्रोटॉन्स हैं वो फ्यूज हो जाते हैं और बहुत सारी एनर्जी उसकी वजह से रिलीज होती है। That is the example of hydrogen bomb. वो हाइड्रोजन बॉम्ब का एक एग्जाम्पल है दैट. तो इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में बोला कि अभी तो हम fusion के डिस्ट्रक्टिव यूज को देख पाए हैं, कंस्ट्रक्टिव यूज के लिए अभी भी काम चल रहा है। क्या समझ में आ गई बात? तो यहाँ आपका ये chapter that is nuclei complete होता है। अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर होगा सेमीकंडक्टर के लिए और उसके बाद आपका ये सिलेबस खत्म हो जाएगा। Thank you so much.